आप देख रहे हैं Jai Bharat TV.
पूर्व कैबिनेट मंत्री हरक सिंह रावत के वन मंत्री रहते हुए कॉर्बेट के जिस कथित घोटाले को लेकर ईडी जांच कर रही है, उसमें अब ईडी की पूछताछ का दौर शुरू हो गया है। कल जो आईएफएस हैं सुशांत राव पटनायक, उनको यहाँ बुलाया गया और कल दिन भर सुशांत पटनायक से ईडी ने पूछताछ की और देर शाम तक उनको यहाँ बिठा कर रखा गया। उनसे कई अहम सवाल पूछे गए। इसके बाद पूर्व कैबिनेट मंत्री हरक सिंह रावत को भी नोटिस हुआ था और लेकिन बताया जा रहा है कि हरक सिंह रावत ने ईडी को पत्र लिखकर जवाब दिया है और एक महीने का समय मांगा है सम्मन पर। इसलिए आज जब पूर्व कैबिनेट मंत्री हरक सिंह रावत को यहाँ पहुँचना था तो वो आज नहीं आए हैं। लेकिन जो हरक सिंह रावत की करीबी मानी जाती है रुद्रप्रयाग की पूर्व जो जिला पंचायत अध्यक्ष रही हैं Lakshmi Rana, उन्हें भी नोटिस दिया गया था। उनके तमाम संपत्ति की भी जांच कर रही थी और उसके बाद से लगातार ये सवाल उठ रहे थे कि क्या हरक सिंह रावत के जो करीबी हैं Lakshmi Rana, क्या उनका भी संबंध इस पूरे घोटाले में है। कुछ लॉकर भी ईडी ने अपनी उपस्थिति में जो Lakshmi Rana हैं उनकी मौजूदगी में खुलवाए थे। देहरादून में घंटाघर में मौजूद जो लॉकर थे उनसे उनमें से लाखों के जो जेवर हैं वो बरामद हुए थे, उनकी जांच भी ईडी कर रही है। तो आज ईडी दफ्तर में Lakshmi Rana पहुंची हैं। सम्मन के बाद उनसे इस समय पूछताछ हो रही है। वो भीतर बैठी हैं, अब से कुछ ही देर पहले वो यहाँ से भीतर गई हैं और ईडी उनसे पूछताछ कर रही है। आज आना हरक सिंह रावत को भी था, लेकिन पूर्व कैबिनेट मंत्री ने मेल के जरिए ईडी को यह बताया है कि उन्हें एक महीने का समय चाहिए। इस वजह से कोई कारण बताकर उन्होंने आज फिलहाल जो पूछताछ होनी थी उससे किनारा किया है। लेकिन उनकी जो करीबी हैं Lakshmi Rana, वो इस समय ईडी दफ्तर के भीतर मौजूद है। सुशांत पटनायक जो आईएफएस हैं उनसे कल पूछताछ कर चुकी है। तो कुल मिलाकर जो कॉर्बेट के जिस कथित घोटाले की बात चल रही है, जिसको लेकर ईडी लंबे समय से जांच कर रही है, कई जगहों पर करीब सत्रह ठिकानों पर पूर्व कैबिनेट मंत्री हरक सिंह रावत के छापे भी ईडी ने मारे थे कुछ दिनों पहले और उसमें सुशांत पटनायक के भी अलग अलग जगहों पर छापे मारे गए थे। किशन चंद जो आईएफएस रहे हैं उनके यहाँ भी छापेमारी हुई थी। तो कुल मिलाकर जांच अभी ईडी की लगातार जारी है। जो छापेमारी हुई थी वो दौर ख़त्म हुआ तो अब पूछताछ का दौर ईडी ने शुरू किया है और अलग अलग जितने भी आरोपी हैं इस पूरे प्रकरण में उन सभी आरोपियों को ईडी ने समन जारी किया है और एक के बाद एक पूछताछ के लिए ईडी बुला रही है। आज हरक सिंह रावत नहीं आए हैं, क्या उनके उस जो समय उन्होंने मांगा है एक महीने का, क्या ईडी उस पर कंसिडर क्या करती है, ये भी देखना दिलचस्प होगा। और Lakshmi Rana से पूछताछ के बाद वो बाहर निकलेंगी तो बात करेंगे कि क्या Lakshmi Rana से क्या-क्या पूछताछ हुई है और इस मामले में ईडी का अगला कदम क्या रहने वाला है। कैमरामैन मयूर उपाध्याय के साथ हेम भट्ट, Jai Bharat TV.